ताहिर गोरा के शो बिला तकलुफ में मैं हलीमा साधिया आपको खुशामदीत कहती हूँ आप टेग टीवी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डुनेट के बटन को क्लिक करके हमें कॉंट्रिब्यूट कर सकते हैं आज की शो में बातचीत होगी फारती प्राइम मिनिस्टर नरिंदरा मुदी की हालीया अमरीकी यात्रा पर और इस बात का भी जाज़ा लेंगे के पाकिस्तान के विजिर आजम शवाज शरीफ यूएन में क्या कहेंगे और क्या वो ये बात भी कह सकेंगे कि पाकिस्तान में नामों से रसालत के नाम पर लोगों को बेदर्दी के साथ और मावराई कानून क्यों मारा जा रहा है इसराइर हिजबिल्ला की लड़ाई का क्या नतीजा निकलेगा इस बाठ पर भी तप्सरा करेंगे रूस युक्रेन की जंग क्या रुख अक्तियार करेंगी इसका भी जाइज़ा लेंगे अमरीका के एलेक्शन के रिजल्ट्स क्या होंगे और कैनडा में एलेक्शन जल्द हो पाएंगे इन इमकानाथ का हता करेंगे तो चलिए बाचित का अगाज हम करते हैं भारती विजियाजम की अमरीका यातरा के हवाले से उन्होंने कवाड की मीटिंग में शिर्कत की यूएन जेनरेसमी से खताब किया और डाइस्प्रा के एक बहुत बड़े काक्रिम में आए आप उनकी इस अमरीकी यातरा को कैसे देखने हैं देखिया प्राइमिनिस्टर निंद्रा मूदी की ये जो अमरीकी यातरा है ये काफी सक्सेस्फुल रही आलमोस थ्री दिन का उनका टूर था उन्होंने यूएन जेनरसमली के 79th सेशन में भी शरकत की वहां का जो थीम था इस साल का वो कल्टिवेटिंग कल्चर आफ पीस था तो उस हवाले से उन्होंने बात की भारत का इंटरनेशनल पीस कीपर के तौर पर बड़ा एहम करदार रहा है खास्तोर प्रवी रूस्य उकरेन की जंग के सरस्वा में सना जा रहा है कि बारत बहुत एहम तरीके से अपना फरीज़ा भी सर अन्जाम दे रहा है اور इपरेंटली भी उन्होंने रूस का भी दौरा किया, यूकरेन का भी दौरा किया और फिर रूसी सदर के बार दो बार उन्होंने ये बात कही उनके सामने, कि जनाब ये जंग का जमाना नहीं और जो मसाइल है वो battlefield में हल नहीं हुआ करते हैं. तो प्राइमनिस इंदरा मूदी जो थी मैं इस वक्ष यू एन जी ए का उसका एक एहम हिसात है और उन्होंने उसमें तक्रीर की. बड़ी एहम तक्रीर है. उस पे भी में थोड़ी आगे चलकर बात करता हूँ. जो सबसे इंपॉर्टन बात थी वो था कौार्ट का इज्रास. अब कौार्ट चार देशों का एक कलब है जिसमें भारत, आस्ट्रेलिया, जपान और अमरीका शामल है. जिसका बन्यादी मकसद इंडो पैसिफिक ओशन को पर्टेक्ट करना है. और खास दो जो चाइना की एक् के लिए भी और जपान के लिए भी और भारत के लिए भी जपान और अमरीका वो काफी लंबे समय से इतहादी हैं. ऑन दे अदर हैंड अमरीका और ऑस्ट्रेलिया दो वेस्टरन नेशन्स हैं. और जपान और इंडिया दो इस्टरन नेशन्स हैं. इनके आपस में बहुत इ तरलकात हैं जपान के इंडिया के साथ बहुत अच्छे तरलकात हैं और अमरीका के सभी देश्चों से अच्छे तरलकात हैं थोड़ी बहुत एक्सेप्शन वो पुराने कलूनियल हैंग ओवर की वज़ा से इंडिया के साथ उनकी है तो उस اجلاس میں جو ہم دیکھتے ہیں کوارڈ کے اجلاس میں جو اب تک کی خبریں سامنے آئی ہیں اگرچہ اس پہ کینسر کی ریسرچ اور اس پہ زیادہ بات چیت کی گئی مگر یہ پوری دنیا کو معلوم ہے کہ بنیادی طور پر کوارڈ جو ہے وہ چائنہ کو اس ریجن میں کاؤنٹر کرنے کے لیے بنائی گئی ہے اب ان چاروں لیڈرز کی اندر باتیں کیا ہوتی ہیں اس سے پہلے بھی کوارڈ کے کئی اجلاس ہو چکے ہیں وہ اندر کی باتیں سامنے نہیں آتی جتنا یہ لیڈر میڈیا کو یا پریس کو بتانا چاہتے ہیں اتنا تو بتا دیتے ہیں باقی ان کی باتیں کافی سیکرٹ ہوتی ہیں لیکن اس سیکریسی میں ایک اوپن سیکرٹ کا کانسیپٹ یوں ہے کہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ اس کلپ کا مقصد چائنہ کو کنٹین کرنا ہے تو اس حوالے سے بھی بڑی امپورٹن بات تھی جیسا میں نے یوں این جی ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کے جنرل سمدھی کی بات کی وہاں بھی پرائم منسٹر نے جو تھیمت ہے اس سال کا کیپچرنگ دی کلچر آف پیس یہ ٹونٹی ٹونٹی فور کا تھیم تھا اس تھیم کے حوالے سے انہوں نے بہت اہم باتیں کی ان کی تقریب موجود ہے یوٹیوب پہ بھی اور اس کم جو کانٹینٹ ہے وہ بھی آویلبل ہے انٹرنیشنل میڈیا پہ تو وہ اس میں یہی کہتے ہیں کہ بھئی انٹرنیشنل پیس کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ساری دنیا کی جو بڑی طاقتیں ہیں وہ آگے آئیں اپنے مسائل کو حل کریں پھر جو آٹیفیشل انٹیلیجنس کی وجہ سے جو آگے دنیا کو چیلنجز ہیں وہ بھی اور جو گلوبل آ وہ ہے آ وارمنگ کا جو ایشو ہے وہ بھی ایشو ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر نیندرہ موڈی کا بہت یہ امپورٹنٹ تھا اور اس میں ایک اور امپورٹنٹ بات تھی کہ دنیا کی جو بڑی کارپوریشنز ہیں ان کے آفیسز امریکہ کے ہیں زیادہ تر دنیا کی بڑی کارپوریشنز امریکل اوریجن کی ہے ان کے لیڈر سے سی او سے وہ ملے ہیں اور پہلے بھی ملتے رہتے ہیں اور انہوں نے ڈائسپورا میں جو باتیں کی موڈی انڈ اس جو ایونٹ تھا اس کو میں موڈی اور انڈ یو ایس بھی کہہ سکتا ہوں بہت بڑا ایونٹ تھا اس پہ آگے ہم چل کے بات کریں گے تو وہاں پر بھی انہوں نے کہا کہ اب بھارت میں اپرچونٹیز جو ہیں وہ بھارت اس کا انتظار نہیں کر رہا اپرچونٹیز بھارت آلڈی لینڈ کر چکی ہیں اور مزید لینڈ خود بہت کر رہی ہے بھارت کے ویٹ کیے بنا تو بہت ہی کامیابیز تھا پرائم سندرہ موڈی کا امریکہ کے حوالے سے ڈائسپورا کے ایونٹ کو ہم دونوں نے ٹینٹ کیا اور آپ اس ایونٹ کے محور سپیرت اور موڈی جی کی گفتگو کے بارے میں تھوڑا سا ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کیجئے دیکھئے جیسا کہ یہ ایونٹ ہم دونوں نے ٹینٹ کیا اور بھی میں نے پیچھے ذکر کیا کہ موڈی انڈ اس کے نام کا یہ ایونٹ تھا میں اس کو موڈی انڈ یو ایس بھی کہہ سکتا ہوں کیونکہ موڈی انڈ یو ایس جس سے اس بھی بنتا ہے اور یونائٹر سریٹ امریکہ بھی بنتا ہے پرائم انسلٹ اندھرا موڈی نے جس طرح میں اس آئیmmas کو دونوں ٹرمز میں استعمال کر رہا ہوں کہ اپنی تقریر میں یہ کہا کہ جو اس وقت ای آئی کا مطلب تو آئرٹی فیشنل intelligence है. अगर दूसरा मतलब ये है American Indians. क्योंकि Indians origin के लोगों का AI को आगे बढ़ाने में अमरीका के अंदर रहते हुए बहुत बड़ा करदार है. तो वो American Indians equal to American intelligence. ये इनका पेगाम था. प्रेमिस एंदिन्रा मुदी की जो तक्रीर थी जो मैंने आपने और हजारों लोगों ने सुनी उसमें कोई पंदरा हजार के करीब लोग मजूद थे. नासा कोलीजियम लांग आयरेंड के काउंटी में. तो उसका जो वलवला था, वो हम दोनों ने मुशादा किया. बहुत ही कमाल का वलवला था. मगर प्रेमिस एंद्रा मुदी की जो करीब एक गंटे से ज्यादा की जो स्पीच थी. वो इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट थी के उन्हों ने बहुत आर्टिकुलेट नहीं कर रहा, बलके भारत अपुर्चूनिटी करियेट कर रहा है वर्ल्ड वाइट के लिए. फिर उन्हों ने पताया कि गलोबल वार्मिंग में भारत की जो इंडस्टीज है, उसका फूर परसंट सर्फ हिसा है. जबके दुनिया के दूसरे देश जो है, उनका नाइटी सिक्स परसंट हिसा है. उन्हों ने साफ का कि दुनिया की तबाही में भारत का इस्सा बहुत बहुत चोटा है. ना होने के परापर. ना होने के परापर. तो ये एक तरह से मैसे ही था. फिर उन्हों ने बड़ी केरफुल बाते की, उन्हों ने अमरीका और भारत के जो रिश्टे हैं, बढ़ते रिश्टे हैं, उनकी बात की. और वह वाकी रियालिटी है? फूचरिस्टिक अप्रोचेज और उसके साथ-साथ ये के यूट वेट फॉर अपर नहीं हैं कर दो उन्हों ने का नहीं बहुत हो दो दॉन्हों रहता है, वह भारत को को नेक्ट करता है उस देश के साथ. और अमरीका में चुब्हारति डाइस्पोरा सबसे बड़ा डाइस्पोरा है भारत से बाहर जो भारती बस्ते हैं वो अमरीका शायद एक ऐसा देश है जहां सबसे ज्यादा बस्ते हैं मिडल इसके बाद अगर हम कह सकते हैं तो और वो उनका वहां पे आर्टिफिशन इंटेलिजेंस, वहां की मेडिसन, वह खुशी से चैंट भी कर रहा था और आपने और मैंने देखा कि डाइस्पोरा हाईली एजूकेटड और मोटिवेटड वेरी वेल अवेर, वेरी वेल इंटेग्रेटेड इन वेस्टन सोसाइटी है और अमरीका में जो भारती डाइस्पोरा है, वो किनेडियन डाइस्पोरा जो कैनिडा में भारती डाइस्पोरा है किनीडियन कांटेक्स में उस से भी ज्यादा बड़ा है, ज्यादा एक्टिव है, ज्यादा फाआल है, ज्यादा सिमिलेटिड है, ज्यादा legitimately है, तो प्राइमेंस्थ मोदी ने यही बताया कि बई आपकी हाँ तो करीब हर साल ही आता में वो एक वाज़े पेगाम था अमेरिकन इस्टैबलिश्मेंट को भी इंटरनाशनल स्टैबलिश्मेंट को भी कि मैं अपनी डाइस्पोरा के सब कितना जुड़ा हूं आपने देखा उस डाइस्पोरा में अगर वो जो मुन्तजमीन है और्गनाईजर जागर में बिलाना चाहते तो एक लाख लोग भी बिला सकते हैं बगर चुके कपैसिटी पंद्रह हजार लोगों की थी तो उन्हों ने इतने ही लोग बलाई और वहां पे किस कदर अच्छी स्चिर्टी थी और समूथ थी सबसे अच्छी बात इसमें ये थी कि जितने लोग शामिल थे बहुत पर जोश थे जी वो अभी भी आप्टमिस्टिकली चीजों को बहुत ज़ादा ले रहे थे ऐसा नहीं था कि अब होने वाले इंडिया के अलेक्शन ने उनके उपर कोई उनके इन्थूजियजम में या उनके जोश में और उनके वलवेले में कोई कमी की हो और उसके साथ साथ फ्यूचरिस्टिकली वेरी आप्टमिस्टिक थे ये बहुत बड़ी बात थी देखिए आपने जो एहम बात की उसी बात पर मैं इस बात को कंक्लूड करूँगा कि ना सिरफ बारती डायस्पोरा के लोग फ्यूचरिस्टिक आप्टमिस्टिक थे फ्यूचर के बारे में भारत के फ्यूचर के बारे में भी अमरीका भारत के दिश्टों के फ्यूचर के अवाले स इसी तरह प्राइम मिनिस्टर नेरंदरा मुदी हिंसेलफ वाज वेरी ऑप्टिमिस्टिक अबाउट दे फ्यूचर ऑफ अमेरिकन इंडियन्स या अर्टिफिशल इंटेलिजेंस जिसको वो कहते हैं उनके फ्यूचर के लिए भी और दोनों को अलग अलग शकल में भी उन्हो दुनिया के सामने है के बदल चुका है ऐसा ही है इंडिया का रोल बदल चुका है देखिए इंडिया एक पैरलल सिविलाइजेशन है आज की दुनिया में एक तरफ वेस्टन सिविलाइजेशन खड़ी है और दूसी तरफ इंडियन सिविलाइजेशन खड़ी है इसके ये दो civilization's नजर आती हैं. आर्ट, कल्चर के इतवार से. अब जब हम आर्ट और कल्चर की बात करते हैं तो आर्ट में आर्ट itself, मूवी, म्यूजिक, डैंस, कल्चर में आप खाने डाल दीजिए, लोगों का रैंसेंड देख लीजिए, लोगों के लाइफ स्टाइल को देख ल लोग हैं. यानि हम सब मैं भी इंडियन हूँ, आप भी इंडियन, हम सब इंडियन हैं. हमें ये तौफीग में लिए है, खुदा की तरफ से, भगवान की तरफ से, कि हम अपने आपको फखर से इंडियन कह सकें. अब बचारे जिन पाकिस्तानियों को ये तौफीग नहीं वो जलते रहे हम क्या कर सकते हैं. लेकिन इंडियन जो हैं, इंडियन जेनरली हम इंडियन जेनरली अपना यूनीक एक सोशल फैबरिक भी रखते हैं, कल्चर भी रखते हैं. तो दुनिया को दो ही बड़े कल्चर नजर आते हैं. यह तो वैस्टन बर्ड, एक्रॉस यॉरप, ऑस्ट्रेलिया से लेके, यॉरप, अमरीका, कैनडा, या तो यह कल्चर नजर आता है, या फिर भारती कल्चर. चाहे वो बॉलीवुड का हो, हमारे योगा का हो, हमारे खानों का हो, हमारे म्यूजिक का हो, हमारे डैंस का हो, हमारे कपनों का हो. तो यह दुनिया क दो बड़े कल्चर हैं, तो मैं यह कहूंगा कि इस वक्त इनफेक्ट दुनिया की दो बड़ी सुपर पावर्स हैं, एक तो वेस्टरन सुपर पावर हैं, अपने कल्चर के इतबार से एक बात दी है, इंडियन्ज है, यह बड़ा इंफ्लुएंचल पावर्स अफ दुन नोट साउथ कोरियन है, सिंगापूर के लोग है, फिल psychopath के लोग है, यह Asian कल्चर है, इनका बहुत खूबसरूरत कल्चर है, लेकृइजसा मैं यह कहराओ हूँ, अरब civilization बड़ी कुबसूरत है, उनकी कूछी ते बहुत खूबसूरत है, मैं यहां पे मघबों की बात नी इकर रहा बहुत खुबसूरत कल्चर है लेकिन वो छोटे छोटे कल्चर है दुनिया के जो दो बड़े कल्चर नजर आते हैं वो वेस्टरन कल्चर है या इस्टरन कल्चर है इस्टरन कल्चर में से भारती कल्चर है देखिए आप योगा से खानों तक अब चाइनीज कल्चर में खानो की वज़ा से ये बहुत बड़ी वैस है यूएन जेनल असंबली के जिलास में शिर्कत की गर्से पाकिस्तानी वज़ीर आजम शेरी पी अमरी का पहुंचे वो नेक्स फ्राइडे को अपनी तक्रीर करेंगे आपके ख्याल में वो क्या डिसकस करना चाहेंगे वो क्या प्रिज होके जाते हैं या कोई और बड़ा फॉर्म मिनिस्टर या इंपॉर्टन लीडर जाता है तो पाकिस्तान की तरफ से इस बार शिवाज शरीफ साब जा रहे हैं तो वो नेक्स फ्राइडे को वहां पे बातचित करेंगे प्राइम निस्टर निंदरा मूदी जैसे हमने वी प प्राइम निस्टर मूदी सेड वट ही वोड़ से इस तरह जो अपरेंटली लगता है वो कश्मीर पर जरूर बात करेंगे शबाज शरीफ साब उनका तो मतलब रेटर की यही है जी कश्मीर में क्या होना चाहिए हमारी क्या मंगे हैं यूएनों की करारदा पता है कौन सी व का हिसा है वैसे भी इस बार यूएन जनर्सामली का जो थीम है कल्टीवेटिंग दपीस कल्चर अब उस थीम के तहत अब प्राइम निस्टर शबाज शरीफ यह हमास और हजब ला या हमास हजब ला अगेस इसराईल की लड़ाई की बात करेंगे और पीस की बात करेंगे र मौदू पर और भी कई वर्ल लीडर जरूर बात करेंगे क्योंकि इस वक्ति ये एक बहुत बड़ा हॉर्ट टापिक है I can understand कश्मीर की बात भी करेंगे जैसे मैंने अभी पीछे कहा और इसको पीस कल्चर के साथ जोड़ने की कोशश करेंगे और मैं ये भी गैस कर सकता हू कि वो दुनिया में चुक्छे इनको हर वक्त पैसों की जरूरत होती है तो गरीब मलकों के हवाले से जो concerns हैं जो floods आ जाते हैं और इस तरह के जो कुदरती आफात आ जाती हैं दुनिया में उसके नतीजे में जो गरीब मलकों में तबाही होती है क्योंकि पाकिसान में भी त साल पहले ऐसे फलाट जाये थे कुदरती आफात आई थी तो उसके हवाले से तब से ये चल रहा है सलसा को पाकिसान को मदद दी जाए तो वो फिर दोराएंगे क्योंकि पैसे तो पाकिसान के पास कभी ना थे ना हैं और इसी तरह अगर पाकिसान चलता रहा तो ना कभी हो होंगे तो बस यही तीन चार मोटी मोटी बाते हैं जिस पर पाकिसान के वजीर आजम बात शीद करेंगे अपना कश्मीर का रेटरिक दोराएंगे और इसराईल के खलाफ एक भाशन देंगे और फिर उसके बाद जनल सी बातें करेंगे और जो कल्टिवेटिंग दे कल्चर और पीस जो तीम है उसके साथ कोई बातें जोनने की कोशिश करेंगे इस से ज्यादा ना शवाज शरीफ कुछ कह सकते हैं ना कहने की पोजिशन में है चलिए अब हम पाकिस्तान के हालात की तरफ लोड़ा से चलते हैं कि क्या वो पाकिस्तान में नामूसे रसालत पर होने वाली बर्बरियत पर दुख का इजार कर सकेंगे क्या पाकिस्तान में मजभी इंतहा पसंदी की मजमत भी कर सकेंगे यह देखें कि बड़ा ही खाफनाक वाकिया है अभी रिसेंडली जो हुआ उमर कोट में एक डॉक्टर को गल्बन डॉक्टर शाह नौाज उसका नाम था उमर कोट सिंद के अलाके में लोगों ने में उसके खलाफ शकायत जमा कराई फिर वो पकड़े गए और जेस दिन वो पकड़े गए हैं जो पाकिसान से इतला आई हैं उसी रात वो उनके साथ को पुलीस मकाबला हुआ उनको मार दिया गया अच्छा फिर वो मर गए बिचा को वही वहशी मख्वी जो पाकिसान के जनुनी इंतहा पसंद हैं वो उन्हों तफन, करसं, इंकार इन ले गए और लाश को उन्हों ने ज्रा दिया, तो इतनी होल नाक तास्तान है ये अभी कोई दो रोस पहले का pan przy आए, चंद रोस पहले ग्यारा बारा स्टंबर की बात है कोईटा में भी एक ऐसा ही मसला हुआ था जी एक शक्स को उन्हों ने पकड़ा और उन्हों का जी इसने भी रसूल खुदा के खलाफ कोई बात की है कोई सोशल मीडिया पर कुछ लिखा है तो इसको भी उन्हों ने मार दिय अच्छा उसको कैसे मारा था उसको पकड़ के ले गए वो पुलीस के हवाले कर दे और कर दिया गया और पुलीस के एक एहलकार ने अपनी बस्तॉल्चिस को मार दिया यह अलग बात है कि आज एक खबर आई है कि कोईटा में जिस शक्स को बरबरियत के साथ पुलीस के उस दरिंदे ने मारा था उसको उस इस मकतूल यानि वो बिचारा मरा था उसके वरसा ने का हम तुम्हें अब माफी देते हृँ हम कुछ नहीं कर सकते पता नहीं माफी देने का एलान किस दवाओ के ताहत किया है अब पाकिस्तान एक ऐसा अंबिलीवेबल डेश बन चुका है हमें जिसमें बर्बरियत और मजभी जनूनियत अपनी इंतहाओं को छोड़ी इस तरह के वाकियात कोई एक बार नहीं हर महीने को दो तीन खबरें आती रहती है और मजमा जो है ना मॉब निकलाता है किसी मॉलवी के कहने पे और मॉब को मॉलवी भी रोकना चाहे तो अब नी रोक सकते हैं चुक्छे लोग पागलों चुके हुए हैं जो जर्नल अवाम है न वो बेलकुल एहम कों की जन्नत में रह रही हैं उनका यही ख्याल है कि ऐसा करने से हमने इसको तो जहनम बेह दिया है ऐसे शक्स को और खुद हम अब जन्नत सीधा जाएंगे ये मेंटालिटी है पाकिसान की ना सरफ अनपढ़ अवाम की बलके अच्छे खासे पड़े लिखों लोगों का यही हाला आपने पूचा कि क्या शबाश शरीफ इस पे कोई दुक का इजहार करेंगे किसी सूरत मी व को कोई शर्म भी नहीं आती लीडर्स को चाहे आर्मी के लीडर्शिप हो चाहे पुलिटिकल लीडर्शिप हो अब देखिए ये सिंद में जो वाकिया हुआ है बिलावल बटो और आस्फ जरदारी की सिंद में बादशाहत हैं सिर्फ हकूमत नहीं हैं बादशाहत हैं वहां आपको पीपल्स पार्टी ऑफ पाकिस्तान के लोग जो ये विलावल बटो आसिफ जर्दारी और लीडर्शिप बड़े प्रोग्रेसिव कहते हैं आज तक ये अपनी नाक के नीचे इनके मेंनेज हैं ये चाहें तो उन सब का जीना हराम कर दे अब मैं ये बात जरूर हिंदों की बच्चीयों के साथ और हिंदों के खानदानों के साथ साल हा साल से कोई आज की बात नहीं है दखाईयों से ये बुरा सुली को रहा है तो ये हमें ये जो सिंदी नाम नहाथ जो रोशन ख्याल लोग हैं जो हमें ये भाशन देते के जी हम तो बड़ी वो बड़ जो toleration वाली कौम है कौनची toleration है आप क्यों नहीं रोक पाते हैं अपने इन एक्स्रीमिस्टों को इसका मतलब यह है कि आप कमजोर हैं आप सिर्फ खाली बातें करते हैं यह जो पीपर्स पार्टी रूल कर रही है वहां की जिसका वहां पे बोल बाला है कि क्यों नहीं एक दारी हो जाती है कि आप अपने अलाके का निजाम जो है उसको दुरूस रखने के लिए माइनॉरिटी से लेकर आप बंदे को इनसाफ फरहम करें और वह पैरलर एग्जिस्टन्स को एग्जिस्टन्स के तायत एक अच्छी सोसाइटी जो है वो तब ही बनती है जब सब लो खुद को मुसल्मान कहने वाला शक्स था उसकी कोई उपीनियन हो सकती है अब अब ये बहस चल रही है अब पाकिसान में देखिए खौफ का ये आलम है कि जी वो असल में जेनी मरीज था वो डिप्रेशन की दौई लेता था हाइपर टेंशन की दौई लेता था भी डिप् अब दोने तरफ मिजाइल फिंके जा रहे हैं हिस्बला के सैंक्रो लोग मारे जा चुके हैं अब आप इस जंग को क्या रुक त्यार करता और कितना फैलता देखते हैं देखिए ये जंग बन्यादी तोर पर शुरू हुई थी पिछले साल 7 अक्तूबर 2023 को जब हमास ने अ जांगली पन का मुझारा करते हुए जिस तरह उन बच्चों को जो इसराईल के और दूसरे मुलकों से गए हुए कांसर्ट में बच्चे थे उनको मंपकड़ा मारा कोई बारह सो से ज्यादा और अभी भी इसराईल के पास कोई हौस्टिच कोई सौ के करीब हैं और कई मारे भी जा चुके हैं बचैरे हौस्टिच उसके बाद फिर इसराईल चुके एक बड़ी मिल्टरी पावर है पिर उन्हों ने जिस जिस अंदास के सार रिटैलियर्ट किया अब हमास्वाले कहते हैं कि हमारे जो फलस्टीन चालीस हजार से ज्यादा मारे जा चुके हैं अब ये टैररिस्ट हैं उनके पास वो पेजर्जर्ज फटे और तीन हजार से ज्यादा लोग जखमी हुएं कुछ पेजर्जर्ज सीरिया में भी फटे इनके जो वहां पे लोग थे अब ये बहस चल रही है कि उन पेजर्जर्ज को क्या साफ्टवेर के जरीए उड़ाया गया था या हार्डवेर के जरीए उड़ाया गया था तो अब दुनिया स्नाटीजे पे पहुंचिये जी के वो से में हार्डवेर में को खराबी की गई थी यानि उन पेजर्जर्ज को जहां से वो चले थे हजब ला को सप्लाई देने के लिए बीच में कहीं पे बरूद भरा गया अब ये बहुत ही हाई टेक मामला है मैं तो वो खबरे बता रहा हूँ जो इंटरनेशनल प्रेस में आ रही है सचाई क्या है ये तो अब लोग इन्वेस्टिगेर्ट कर रहे हैं दुनिया की हकूंतें इन्वेस्टिगेर्ट कर रही है अब देखते हैं क्या सचाई सामने आ गौट जाएं इस हद tej हद तर आ हाओ झाय अब जाहर है हजब अ झाय है थाहर भी है, हँजब यह जवाब के तौर पर सैंकडुं मेसाइल भइनकेन के उपर, अब हजब छाहर हैं पर हिजब आ के जवाब में इसरैंल जब मेसाइल देश हुआ करता था. अब जब से ये ये जो इस्लामिक एक्स्ट्रीमिस्ट और टेरिस्ट सच आज हिजब ल्लाह वहां पे च्छाए हैं. लबनान में कई खाना जंगिया हो चुकी हैं. लबनान बरबाद हो चुका हुआ है. जो दुनिया का सबसे खुबसूरत और वन अफ ते लिबरल्स देश हुआ करता था. तो अब लबनान के भी प्राइम मिनिस्टर पहुँचे हुए है, यू एंजी है, इस इसमली न्यू यॉक, तो वो भी बिचारे क्या बात करेंगे? एक तरफ तो हिजबल्ला के दैशतगर्द है, दूसरी तरफ इसराईल फिर जाहर है, जब वो अपनी कारवाई करता है, तो फिर तो इनकी दैशतगर्दी सब की एक तरह से भूल जाती है ये. अब ये सवाल है कि जंग कितनी और फैलेंगे, ये बड़ा मसला है. देखिए, मैंने कई बार कहा है कि ये जंग कोई इंटरनेशन जंग नहीं बन सकती. क्योंकि इस जंग के लिए रूस और चीन नहीं कूदेंगे. यानि ये को फलिस्तिनियों की स्पोर्ट करने के लिए नहीं आएंगे. ज्यादा ज्यादा दो चार स्टेट्मेंट दे दे देंगे. चीन तो भी तक यही कहता है जी कि दोनों पार्टियां बाहाँ आएं. वो तो इस्राइल की दिल से हमास को हिजबुल्ला को ही कसूर बाते हैं. उनका वाज़ तोर पर ख्याल है. सौदी अरब हो चाहे ये यूएई हो, कवेत हो, कत्र हो. भाई, इन्हों ने ये फलस्तीनी ये जो टैर्रिस ग्रॉप्स हैं, हमास के और इस तरह के इस्लामिक जहाद, वो ये वाज़ तोर पर समझते हैं, कि ये लोग ना, हमारे अमन के लिए खत्रा हैं. उनको इस्राइल से कोई खत्रा नहीं. लाहिज़ा वो भी जंग भी नहीं कूदेंगे. ज इसराइल के रूस के साथ भी कोई बहुत बुरे तलकात नहीं हैं, बहुत अच्छे तलकात भी नहीं हैं, और बहुत बुरे तलकात भी नहीं हैं. वो कतन और कतन जंग में नहीं हैं, यो रूस वैसे ही यूकरेन के साथ पंसा हुआ है, वो एक और मसीबत अपने गले डालन वेस्टन वर्ल्ड के साथ तो भी नहीं आएगा इसलिए ये जंग ज्यादा मतार इंटरनेशनल नहीं हो सकती मुझे नहीं लगता ये ज्यादा ज्यादा इरान इसमें कूद पड़ेगा इरान के कूद पड़ने के बावजूद भी अचीन और रूस इस जंग में नहीं आएंगे और मुझे नहीं लगता कि इरान वाज़ तोर पर इस जंग में कूद देगा इरान की भी इतनी सकत नहीं है उनको भी पता है कि इसराइल का मैं में मुकाबला नहीं कर सकता और इसराइल के पीछे जो पूरी वेस्टरंड वर्ल्ड में उसका में काबला नहीं किर सकता देगी और एरान के लिए बहुत मुश्कल हो जाएगा अपनी साख बचाना भी अगर एरान ने जंग मूली आपको पता है एरान के अंदर जा के उन्होंने हमास के लीडर को इसमाइल हानिया को मार दिया था और जाहर इसराइल ने मारा था माना तो नहीं नहीं कि हमने मारा था लेकिन इरान ने बस मूह दखावे के लिए कुछ मिजाइल फैंके थे और इरान को पता है कि इसराइल का मिजाइल जो एंटी मिजाइल डोम सिस्टम है वो इतना स्टॉनग है कि उनके हैं को दो तीन मिजाइल ही करेंगे हम तीन सो फैंकेंगे 297 वैसे वो एंटी मिजायल डॉम सिस्टम बरबाद कर देगा तो बस मूँ दिखावे के लिए फैंकते हैं अपनी पब्लिक कंजम्शन के लिए फेस सेविंग के लिए तो ये जंग अब मैं इस पर ये बात भी जरूर कौँगा कि नतन याहू की भी पुलिटिकल मजबूरी है वो भी जाहिरान पॉपॉलर है वो भी चाहते हैं कि इस जंग में जितने आगे के स्टेप्स जाएं वो हो ताके उनके खलाफ रेबल जो उनके अपने पुलिटिकल लोग है वो ना ना करें और फिर नतन याहू भी ये समयते हैं कि उनके पास मौका है कि जिस तरह उन्हों ने हमास का काफी हद तक सिस्टम बर्बाद कर दिया है अब वो हेजब ला का सिस्टम जो नेट वर्क है उसका बर्बाद करने का उन्हों शल्सा शुरू कर दी है खौफनाक जग है अब तक की जो चैंद गंटों की इतलाँत हैं उनके मताबक छे साथ सो हेजब ला के लोग या आम 미چैرے لمنا نیشیری بھی مارے جا چکے ہیں اور اگر حضب اللہ نہ رکے تو تباہی اور زیادہ ہوگی حضب اللہ زیادہ زیادہ یہ ispok rocket پھینک رہا ہے اور پھینکے گا تو پھر اسرائیل اور پھینکے گا پھر indent کیا ہوگا ind shrimp یہ ہوگا کہ وہ مدد کے لیے آئے گا ایران تو میں نے پیچھے بتا دیا ایران مدد کے لیے آگیا تو پھر ساری مدد کے لیے آجائے گی اسرائیل کی نتن یاہو کے اوپر جو दबाव है election election कराने का या हकूमत छोड़ने का वो खत्म हो जाएगा और फिर वो नतिन याहू को मौका मिल जाएगा के हिजबुल्ला की पूरी की पूरी जो स्ट्रेंग्ट है उसको maximum हद तक वो दबाव बरबाद करेगा। मेरे जैसे आपने पहले कहा कि वर्ल्ड पीस चाहत की तरफ आते हैं यह रूस यूक्रेन की जंग यूक्रेन के सदर जिलिंस्की ने भी अमरीका में कहा है कि हम दोनों मुलकों की जल्द जंग खत्म हो सकती है तो फिर इस से उनकी क्या मुराद है देखिए यह बड़ा इंटरस्टिंग बयान है अभी उन्होंने अमरीका में वो भी यू एन जी ए में पहुंचे हुए हैं तो उन्होंने एक जगा पर यह बात की है अके जी यह जंग जल्द खत्म होने को है यह हो सकती है शर्त उन्होंने यह रखी है कि मुझे जो वेस्टन वर्ल्ड है वो ज्यादत से ज्यादा मदद करे ज्यादा ज्यादा असला दे ताके मैं अपनी टाकत रूस को दिखाऊंँ जैसा के वो इस वक्ड रूस के कुछ हिसे के अंदर गुसे हुए हैं तो वो कुछ और अंदर गुसना चाहते हैं वो ऐसा है मेजायल लेना चाहते हैं अमरीका से और यॉर्पिन यूनियन से जो रूस के अंदर जाके हम दे करें वो यह कहना चाहते हैं कि मेरी यानि यूकरेन की पॉजिशन वीक है इसलिए रूस हमें ड्रा धमका रहा है अब अगर हमारी पॉजिशन मजबूत हो जाए तो हम रूस को ड्राएं धमकाएंगे तो फिर सदरवलादी में पूतन मजबूरी में पीस टॉक पे आएंगे अच्छा ये सही है कि जब दुनिया में इस तरह की जंगें हो रही होती है पीस तभी सम्टाइम अनफर्चनली होता है जब दोनों तरफ की जो पावर है वो पूरी की पूरी फुल फोर्स के साथ दिखाई जाए फिर मजबूर होते है वरना ही होता है कि जो बड़ा देश ह है वो कहता है भी मैं तो इसको तबाव बरबाद करी रहाँ थोड़ा और कर दूँगा इसकी ऐसी के तैसी तो जब उसके पास चोटे देश के पास ताकत आ जाती है तो वो भी कुछ तबाई ला सकता है तो फिर बड़े देश को कान होते हैं कि भी इसके पास भी असला हाला कि वो अल्लेडी वेस्टन वर्ल्ड के साथ ही जंग चल दी हैं लेकिन वो कहने को बातें कुछ और होती हैं तो इस सारी सूरते हाल में अब ये एक लिहास से स्टेटमेंट थोड़ी सी खुशाइंद है और दूसरे लिहास से ये फिकर मन्द है अब खुशाइंद कैसे खुशाइंद ऐसे है कि जब सदर जिलिंस्की ये कहते हैं बले से वो ये शर्ट रख रहे हैं कि मुझे वेस्टन वर्ल्ड वो कुछ ऐसा असला दे कि मैं रूस को अपनी ताकत दिखाऊं तो फिर ये जंग हत्म हो सकती है फिर रूस मुझा की मेस पे आएगा मुझे से एक दूसरा मैसेज भी मिलता है जाज जिनलिस्स के कहीं बैकडरोड डिप्लोमेसी इंडिया के जरीए भी और दूसरे कुछ डेशों के जरीए भी ऐसी चल रही होगी कि रूस ने इंडिकेशन दी होगी कि आपके साथ अब हम जंग को खतम कर सकते हैं जो को रूस भी इस जंग के इज़त के साथ कोट अनकोट इज़त के साथ मैस जंग से बाहर हूँ दुनिया ये ना कहे कि रूस को भागना पड़ा हाला कि अमरीका फानसान से बागा वेस्टर वर्ल की सोच है न वो जरा और है वो कहते है यार जान चुड़ाओ चाहे बागना भी पड़े जान तो जैसा कि मैं कहा रहा था कि रूस भी अपनी एग्जिट स्ट्राइजी चाहता है फेस सेविंग चाहता है और हो सकता कुछ डिप्लोमेसी काम कर रही हो और दूसरी मैंने बात की थी ये तो है एक थोड़ी सी आप्टिमिस्टिक सिच्वेशन दूसरी जो थोड़ी सी खत करने की तो फिर हो सकता है रूस इश्टियाल में आजाए कोई यूक्रेन के अंदर वो कोई जो है अटामिक न्यूक्लियर वो गंदा सा एक्सपेरिमेंट करें तो फिर ये बहुत खतरनात रुक त्यार कर सकती है अभी मैं पीछे कहा था कि मुझे और मैं कई बार पहले भी कह चुका हूँ कि मुझे इसराईल हिस्ब लाइज इसराईल हमास की लडाई में वर्ड वार नहीं नजर आती है वो रीजिनल ही रहता है इनकी लडाई में तो वाज़े तो वर्ल्ड वार है तो एक जैसा मैंने का कि आप्टिमिस्टिक बात है थोड़ी सी होसला कुन बात ह केलरियो जिसकी बेस पर सदर जिलिंज की नीजे कहा है और दूसरी होसला शेकन बात है कि अगर इसा ना हुआ तो क्या होगा चलिए अब इस तरफ आते हैं कि सी एन एन के हालिया पोल्स के मताबिक कमाला हैरस और ट्राम का मकाबला नेक टो नेक है तो अब आप इन पोल्स क्या अपनी राए दीजिए देखिया सी एन एन के पोल्स आज ही सामने आए उन्हों ने एक पॉइंट कमाला को आगे दिखाया है जो को बहुत बड़ी बात नहीं होती है अब जब सी एन एन दिखाएगा एक पॉइंट आगे तो वैसे भी वो मश्कूक होगी बात इसलिए कि सी एन एन तो शुरू दिन से सदर्टर्म के खलाफ है और डेमोगरेट्स के हक में है तो वो तो दिखाएगा नहीं कि जो इस वक्त कंसरवेटिव मीडिया के पॉल्स है वो सदर्टर्म को एक या दो पॉइंट आगे दिखा रहे हैं ये बात सी एन एन की ठीक है सब की ठी नेक है अब सी एन एन ने आज ये तबसरा किया है कि अगर दोनों का मकाबला नेक टू नेक है दोनों का मैच फंसा हुआ है इतने करीब हैं दोनों तो वो सी एन एन भी ये बात मान रहा है वो ये कह रहा है इसका मतलब ही है कि अमेरिकन अवाम ने किसी लीडर को अभी तक तोर पर चुना नहीं है, यानि वो यह कहना चाहरा है कि अगर चुना होता अमेरिकन अवाम ने, तो वो यह लीड में फरक होता, को आट-डस पॉइंट का फरक होता, पता चलता, कि अवाम ने, like people are like ये भी ठीक है और ऐसे भी हो जाए है तो भी ठीक like they are not very enthusiastic about having certain results out of it. ये भी और दूसरा ये भी लोग सोचते हैं कि इन दोनों में कोई इतना फर्क तो है नहीं ठीक है तो ये ज्यादा जो है ने मेरी राए के मताबए परशान कुन बात है कमाला हैरिस के लिए क्योंकि सदर बाइडन ने कुर्बानी दी कुर्बानी का बकरा बने उनों का जी मैं अगला एलेक्शन नहीं लड़ूंगा मैं कमाला को नॉमीनी मनाता हूँ तो कमाला को फुल फोर्स लिबरल मीडिया ने भी दी और बिजनसमेन ने भी दी तो इसके बावजूद कमाला टरम से आगे नहीं निकल सकी अभी तक के पोल्ज के मताबिद और मुझे लगता भी नहीं है कि इलेक्शन के दिन तक वो निकल सकेगी मुझे आज यहीं इमकान लगता है कि अगर ये इलेक्शन मैनुवरिंग के बगार ठीक ठाक तरीके से हो गए तो टरम शायद जीट जाएंगे क्योंकि टरम ने अभी रीसेंट्ली कहा है कि अगर वो ये इलेक्शन ना जीट सके तो फिर वो पॉलिटिक्स को खैरबाद कहा देंगे अगला एलेक्शन उन नहीं लड़ेंगे यह उन ने कहा है यह पॉलिटिशन अपने स्टेटमेंट्स देते रखते हैं यह अपने पॉइंट व्यू से मुकर्बी सकते हैं लेकिन यह स्टेटमेंट बड़ी लॉजिकल भी लगती है कि अल्रेडी में ही स्टचिंग एटी यह इस वक्त यह भी बहुत बड़ी भाइस है पूरी दुनिया में कि जो यूथ हा रहा है और जो बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज है दुनिया में AI और पॉलिटिकल रियालिटी जियोग्राफिकल रियालिटी के साथ तो उसकी वज़ा से भी काफी सारे कुश्चिंज हैं चलिए इस बारे में तो बात होती रहेगी हम आएंदा इस पर बात करते रहेंगे अब कैनेडा की तरफ थोड़ा साथ में है केनेडा के ऑपोजिशन लीडर पियर पॉलिवर ने जल्द एलेक्शन करवाने का मतालबा किया है और अपनी जीत की सूरत में केनेडा की साथ को इंटरनाशनल लेवल पर बहाल करने का दावा किया है जी आप इस बारे में क्या कहेंगे देखिए कैनड़ा का अपोजिशन लेडर पियर पॉलिवर कई महीनों से और खास और कई हफ़तों से फोर्सफुली कह रहे हैं कि भाई ये इलेक्शन जल्दी होने चाहिए. पिछे दिनों उसने भी ऐलान कर दिया था जगमीद सिंग ने भी कि भाई मैं अब इसकी पार्टी से अपना कॉलिशन खत्म कर लूँगा. तो शायद कॉलिशन उसने फॉर्मली खत्म कर लिया है. शायद. पता ही नहीं चलता. जगमीर क्या चाहता है? ट्रूडो क्या चाहता है? लेकिन जब पियर पॉलिवर ने दो ती नफ़ते पहले कहा था कि मैं वोट अफ नॉट नॉ होंगा. टूडो के खलाफ. तो अफ़ोर्स उसको कंसरवेटिव को वोट चाहिए थे. कंसरवेटिव को एक तुच चाहिए वोट ब्लॉक से. ब्लॉक यो बिकॉस से. और दूसरा कुछ वोट अगर कम पढ़े. तो वो जगमीत के पार्टी से चाहिए. तो जगमीत ने इस स वोट ओफ नो कांफिड़न्स की सूरत में वोट भी डालेगा. या अगर ना भी डाले, साइलन्ट भी रहे. टूडो. तो भी टूडो के खलाफ अगर वोट ना डाले. और साइलन्ट रहे. तो भी मेरा नहीं ख्याल के कंसरवेटिव और ब्लॉक क्यो बिकॉस मिल के वोट नो कांफिड़न्स ला सकेंगे. टूडो के खलाफ. अब टूडो को खुद भी कोई एसास करना चाहिए. चूड़ के अनपॉपलर हो. उसकी पार्टी के अंदर से लोग कह रहे हैं कि भाई आप छोड़ो. पार्टी की लीडर्शिप छोड़ो. जिस तरह बाइडन से कह रह सारे पॉल्स बता रहे हैं. टूइंटी पॉइंटी पॉइंट्स इन इतना फरक है. टूइंटी पॉइंट्स लो है ऐस कंपेर टू कंसरवेटर्स. सारे पॉल्स बता रहे हैं. वो कहता है नहीं मैं इलेक्शन जब वक्त पे होंगे तब तक मैं रहूंगा. हो सकता है मैं य की पार्टी से एक दर्जन से ज्यादा MPs already उसको लिख चुके हैं का भाई हमारी जान चोड़ो तुम्हारी वज़ा से हम अगला अलेक्शन हा रहेंगे हमारी पार्टी आ रहेंगे लेकिन टूडो अपनी जिद पे काईम है वो कहता है नहीं मैं तो चम्टा रहूँगा इक्तदार के साथ अब जो आज के दिन ही ये पियर पुलेवर ने पार्लिमेंट में कहा है कि भई जो टूडो को रिजाइन करना चाहिए जल्द एलेक्शन करवानी चाहिए और पिर अनने कहा कि अगर मैं जीता तो जो के니다 की साथ है दुनिया में खराब वोई ए है ये साथ रही है के ची़ल रही है कि मेशा से एक जो आधाया ना बड़ा ही किमपेशनेंट रखने देश, political asylum's देने वाला देश, और दुनिया की मदद करने वाला देश, इस तरह की साख रही है. जब प्रामिनिस्टर हार्पर आए थे, मेरा खाल है, वो दो हजार छे से गालबन दो हजार पंदरना तक रहे थे प्रामिनिस्टर. एक उनकी majority government थी, दो उनकी minority government थी, तो प्रामिनिस्टर हार्पर ने कैनिड़ा को वर्ल्ड स्टेज़ पे किया था, यह लिए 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 का नाम वर्ल्ड स्टेज़ पे आया था, जो हमारे लिबरल्स हैं यहां पे, जिनका बहुत political correctness का खाब होता है, उनको हार्पर सा नहीं थे, वों कहते थे हार्पर ने एक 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 सौर्ट अफा जंगजू काउम के तौर पर कैनिड़ा को मतारफ करवाया, वो ऐसा नहीं चाहते थे, लेकिन हार्पर ने कैनिड़ा का एक image बनाया था, मैं भी समझता हूँ कि उसने image बनाया था, अब Trudeau ने आके वही जो है ना अपना जो एक terminology है दुनिया में globalist और nationalist, अब यह इस पर हम कभी बात करेंगे, यह एक अलग बहस है, तो Trudeau ने globalist policy बनाई, उसके कुछ फाइदे भी है, नुक्सान ज्यादा है, मेरी राए में, nationalism के कुछ नुक्सान है, फाइदे भी है, तो खेर वो एक अलग बहस है, वो एक अलग discussion बनती है, अब बारहाल यह है, कि पियर पुलीवर का यह कहना है, कि Trudeau को जल्द election करवाने चाहिए, और इसके नतीजा में, मैं अगर प्राइम मिनिस्टर बना election के बाद, तो फिर मैं कैनेडा की साथ को बहाल करूँगा, देखिए, यह सब political realities जो बदल चुक करते रहेंगे, लोगों को आगाह करते रहेंगे, आज का बिला तकल्फ शो ताहिर गोर और मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया, आप हमारे टैग टीवी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे इसी चैनल पर मौजू डुनेट के बटन को दबा कर आ ट्रियान, पेपॉल या क्रेडिट कार्ड के से ये डोनेट कर सकते हैं सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल और प्रेस्ट अनुटिकाशन बटन